नमस्कार किसान भाइयों। किसान भाइयों, जब हम बीमार होते हैं तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर के पास जाकर डॉक्टर हमारे कई तरह के चेकअप करवाता है, जैसे ब्लड चेकअप करवाता है, यूरिन चेकअप करवाते हैं, या फिर जो भी हमारे बॉडी में जो भी तकलीफ है उससे रिलेटेड हमारी जांच करवा के उसकी जो रिपोर्ट आती है उसके आधार पर हमें दवाई देते हैं और हम वो दवाई या ट्रीटमेंट लेकर बिल्कुल पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जैसे हम बीमार होते हैं वैसे हमारे खेत या हमारी जो मिट्टी है वो भी बीमार होती है? नहीं सोचा होगा आपने। इसी के बारे में आज मैं बात करने वाला हूं। नमस्कार, मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं Agri Station. किसान भाइयों, ये बात बहुत ही गहराई से समझने वाली है कि जैसे हम बीमार होते हैं वैसे हमारे खेत भी बीमार होते हैं, हमारे खेतों की जो मिट्टी है वो भी बीमार होती है। लेकिन फर्क इतना सा है कि हम कह देते हैं, हम बोल सकते हैं, लेकिन वो बोल नहीं सकती है। और हमारा फर्ज यह है कि हमारे लिए वो धान पैदा कर रहे हैं, हमारे लिए अन्न पैदा कर रहे हैं, हमें कमाकर पैसे दे रहे हैं वो खेत, तो हमारा भी ये फर्ज बनता है कि हम उनकी समय समय पर उनकी जांच करवाएं और उनकी जो रिपोर्ट आती है उसके आधार पर हम ट्रीटमेंट दें। किसान भाइयों, मैं बात कर रहा हूं मृदा स्वास्थ्य कार्ड के बारे में। हम लगातार हमारे जो खेत है, हमारी जो मृदा है, हमारे खेतों की जो मिट्टी है, उस पर हम लगातार खेती करते आ रहे हैं। अब उसमें जो भी फसल उगाते हैं वो फसल जमीन से पोषक तत्व ग्रहण करती है। ये चीज आप भी बहुत अच्छे से जानते हैं। जमीन में पोषक तत्व कहाँ से आएंगे? जो भी मिट्टी में हम खाद उर्वरक जो भी डालते हैं उनसे वो हम अपना जो पोषक तत्व या अपना जो भोजन है वो ग्रहण करते हैं और वो हमारे लिए एक अच्छा उत्पादन पैदा करती है। लेकिन हमें ये पता नहीं लग सकता कि हमारी जो जमीन है उसमें किस चीज की कमी है, कौन से पोषक तत्व की कितनी कमी है, कौन सा पोषक तत्व कितना डालना है। ये हमें तभी पता लगेगा जब हम हमारी मिट्टी की जांच करवाएंगे। तो हमें हमारे खेतों की या हमारी जो मिट्टी है उसकी जांच अवश्य करवानी चाहिए और समय समय पर उसकी जांच करवाकर जो मृदा स्वास्थ्य कार्ड बनकर आता है उसकी रिपोर्ट के आधार पर हमें हमारे जो खेत है उनमें खाद और उर्वरकों का प्रयोग करना चाहिए। इससे हमें फायदे ये होंगे कि एक तो हमारी जो मिट्टी या हमारे जो खेत है उनका स्वास्थ्य बरकरार रहेगा, क्योंकि अगर जिस पोषक तत्व की या जिस खाद की हमारे खेत को या मिट्टी को जरूरत नहीं है और फिर हम अनावश्यक रूप से उसमें डाल रहे हैं तो वो उसमें कहीं ना कहीं नुकसान करता है। ये वैसे ही है जैसे अगर किसी पोषक तत्व की, अगर मान लीजिए आपको डायबिटीज या शुगर है और आप और ज्यादा शुगर लेते हैं तो आपको नुकसान करता है। उसी तरह सेम वही प्रोसेस है, अगर हमारे खेत में नाइट्रोजन मौजूद है पहले से, फिर हम और नाइट्रोजन उसमें डाल रहे हैं तो वो हमारे खेत के लिए नुकसानदायक है। तो ये तभी पता लगेगा जब हम हमारे मिट्टी की जांच करवाएंगे। तो मिट्टी की जांच करवाकर जो कार्ड आता है उसकी रिपोर्ट के आधार पर हमें पोषक तत्व डालने चाहिए। उससे हमें हमारा जो पैसा है, अनावश्यक जो पैसा खर्च हो रहा है वो भी बचेगा, हमारे जो खेत या मिट्टी है उनका स्वास्थ्य भी बरकरार रहेगा। किसान भाइयों, मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप अपने खेतों की समय समय पर जांच करवाते रहे और जो मृदा स्वास्थ्य कार्ड बनकर आता है उस कार्ड में जो सिफारिश आती है, कौन सा उर्वरक कितना डालना है, कौन सी फसल हमें लगानी है, कितनी मात्रा में खाद उर्वरक डालने हैं, ये सारी चीजें उसमें जो लिखी हुई आती है उनको फॉलो करते हुए अगर आप उत्पादन अपनी फसलों का लेंगे तो आपको एक बेहतर उत्पादन प्राप्त करेंगे। तो आपको जरूर मृदा स्वास्थ्य कार्ड बनवाना चाहिए, अपने खेतों की जांच जरूर करवानी चाहिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।